हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती दिल्ली से लखनऊ पहुंच चुकी हैं। आपको बता दूं कि वो कई दिनों से दिल्ली प्रवास पर थी, लगातार लोकसभा चुनाव की रणनीति बनाई जा रही थी। और आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश में पहली सूची जारी हो चुकी है, सात उम्मीदवारों की पहली लिस्ट बसपा सुप्रीमो ने जारी कर दी है। राजस्थान को लेकर कहा जा रहा है कि akash anand पैदल मार्च करने वाले हैं साठ विधानसभा सीटों में। उधर तेलंगाना में आर एस प्रवीण साहब बहुजन समाज को मजबूत करने का काम कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ में भी काफी रोचक मुकाबला होने वाला है। बसपा वहां भी अपनी पैठ बना रही है, वहां भी कई उम्मीदवारों को उतार दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों, मध्य प्रदेश में तो आपको पता ही है कि akash anand का एक बहुत बड़ा मार्च हुआ है, आंदोलन किया गया है, पैदल मार्च किया गया है। आदिवासियों, दलितों, पीड़ितों, शोषितों के खिलाफ जो अत्याचार बढ़े हैं उसको लेकर akash anand के नेतृत्व में एक बहुत बड़ा मार्च हुआ, बहुत बड़ा पैदल मार्च किया गया भोपाल में। और यहां पर एक विवाद खड़ा हुआ, एक बहुत बड़ा विवाद जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी, क्योंकि दोस्तों इसी आंदोलन के बाद akash anand से मायावती जी के भतीजे बसपा के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर akash anand से जब सवाल पूछा गया, क्या भीम आर्मी आपके लिए चैलेंज है, चुनौती है, तो उन्होंने कहा कौन कौन भीम आर्मी, मैं ऐसे किसी भीम आर्मी को नहीं जानता और ऐसे छोटे मोटे लोगों के लिए हमारे पास कोई समय नहीं है। यानी साफ तौर पर akash anand ने चंद्रशेखर आजाद को पहचानने से इनकार कर दिया। देखिए दोस्तों, akash anand के बयान के बहुत सारे मायने निकाले जा रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि akash anand अहंकारी हो गए हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि भीम आर्मी बसपा के लिए चुनौती कैसे हो सकती है, क्योंकि ये तो मान्यवर कांशीराम जी की पार्टी है। दोस्तों, कांशीराम साहब बहुजन की बात करते थे, उनके लिए बहुजन का मतलब था एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटीज। उनका ये ड्रीम है कि ये लोग एकजुट हो जाएं। लेकिन अगर बहुजन आपस में ही लड़ेंगे, भिड़ेंगे, लड़ाई करेंगे, इस तरह की प्रतियोगिता होगी, इस तरह की बयानबाजी होगी, तो जाहिर तौर पर एकता नहीं होगी और एकता नहीं होगी तो कमजोर हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज मैं कुछ ऐसी बातें करने वाला हूं, क्योंकि जो गलतियां रावण ने की है आज खास तौर से मैं उसकी बात करने वाला हूं। रावण के कुछ ऐसे बयान मेरे हाथ लगे हैं दोस्तों, जिस पर आज मैं चर्चा करने वाला हूं। डेट और तारीख के हिसाब से आपको वो बयान भी दिखाऊंगा, कब क्या-क्या बयान दिया गया और बहन जी के उनके रिश्ते अब कैसे हुए हैं। तो दोस्तों, सिलसिलेवार तरीके से इन बयानों पर नजर हम डालेंगे आज, जिससे पता चलेगा आपको कि दोनों के रिश्ते में कितनी मिठास है, कितनी कड़वाहट है। इसीलिए ये जो वीडियो है बेहद खास हो जाता है दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो तथ्यों पर आधारित रहेगा, जिसका मैं विश्लेषण भी करने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं सितंबर 2018 की।
जेल से चंद्रशेखर आजाद रावण छूट गए थे। उनसे पूछा गया बहन जी के बारे में कि ये बताइए आपका बहन जी के साथ रिश्ता कैसा है। उन्होंने कहा वो मेरी बुआ हैं, मैं उनका भतीजा हूं, हमारे पारिवारिक रिश्ते हैं। चंद्रशेखर आजाद रावण के इसी बयान पर प्रतिक्रिया ली गई बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी से, तो उनका जो बयान था, यकीन मानेंगे दोस्तों, जो बहन जी ने रावण के बयान पर प्रतिक्रिया दी थी उसे सुनकर चंद्रशेखर आजाद रावण बेहोश हो गए थे। बहन जी ने कहा था कुछ लोग अपने राजनीतिक स्वार्थ में, तो कुछ लोग अपने बचाव में, और कुछ लोग अपने आप को नौजवान दिखाने के लिए मेरे साथ कभी भाई कभी बहन तो कभी बुआ कभी भतीजे का रिश्ता बता रहे हैं। सहारनपुर के शब्बीरपुर में कराए गए जातीय उत्पीड़न कांड में अभी अभी रिहा किया गया व्यक्ति भी मुझे अपनी बुआ बता रहा है। मेरा ऐसे लोगों से कोई रिश्ता नहीं है। और इसी बयान के बाद दोस्तों, इसी बयान के बाद चंद्रशेखर आजाद रावण बेहोश हो जाते हैं, क्योंकि बड़ी उम्मीदों से रावण ने बयान दिया था। तो लोग कह रहे हैं कि रावण को यहां बुआ नहीं कहना चाहिए था, उन्हें बहन जी कहना चाहिए था। और इस पर बीबीसी ने भी एक आर्टिकल छापा था 18 सितंबर 2018 को, चंद्रशेखर ने मायावती को बुआ जी की बजाय बहन जी कहा होता तो इस तरह का एक आर्टिकल भी है, तो शायद बात बन जाती। लेकिन उस समय रावण नए नए थे और उन्होंने बहन जी की बजाय उन्हें बुआ कहा, शायद इसीलिए उनको बुरा लग गया होगा। इतना ही नहीं दोस्तों, बहन कुमारी मायावती जी और चंद्रशेखर आजाद के रिश्तों में हमेशा से कड़वाहट थी। चंद्रशेखर आजाद भी उसी क्षेत्र से आते हैं, उसी समाज से आते हैं, उसी समाज के लिए राजनीति करते हैं, तो जाहिर तौर पर बहन जी को ये बात बुरी लगी और बहन जी ने ये आरोप भी लगाया कि ये बीजेपी का एजेंट है, ये आरएसएस का एजेंट है, ये बहुजन समाज के आंदोलन को कुचलना चाहता है, इसीलिए बीजेपी ने इसको खड़ा किया है और इसीलिए बहन जी बहुत ज्यादा नाराज थी। तो ये तो हुई बहन जी की बात कि बहन जी ने रावण को शुरू से क्या कुछ कहा। अब दोस्तों रावण द्वारा दिए गए उन बयानों की मैं पड़ताल करने वाला हूं जो बयान शायद ही मायावती जी कभी भूल पाएं या शायद ही कभी चंद्रशेखर आजाद को इसके लिए माफ कर पाएं, जो बयान चंद्रशेखर आजाद रावण ने दिए हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं एक बयान की। यह बयान था 15 अप्रैल 2019 का, जहां पर bhim army प्रमुख चंद्रशेखर आजाद रावण ने मायावती जी पर बहुत बड़ा हमला बोला था और कहा कि बसपा दलितों की शुभचिंतक नहीं है। और यह बयान महू में दिया गया था, 15 अप्रैल अंबेडकर जयंती के दिन दिया गया था। तो आप समझ सकते हैं जाहिर तौर पर बहन जी इससे नाराज तो होंगी ही। दोस्तों इसके आगे की बात करते हैं, इसके आगे की बात करते हैं। एक बयान है 8 फरवरी 2022 का, जहां पर चंद्रशेखर आजाद रावण ने इससे आगे बढ़ते हुए बहन जी पर करारा हमला बोला और कहा कि बसपा अब तो एक सूखा पेड़ है। यानी दोस्तों उत्तर प्रदेश में 2022 का विधानसभा चुनाव चल रहा था और उसी दौरान चंद्रशेखर आजाद का ये बयान आया कि बसपा तो अब भैया सूखा पेड़ है। ये बयान कहीं ना कहीं बहन जी को आहत करने वाला था, नाराज करने वाला था। इसके आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चंद्रशेखर आजाद रावण ने मई में, मई 2022 में एक और बयान दिया, चौंकाने वाला बयान दिया, जिसकी उम्मीद शायद बसपा सुप्रीमो ने कभी की नहीं थी। इस बयान के बाद देश में राजनीतिक भूचाल भी आ गया था। दोस्तों जानते हैं रावण ने क्या कहा? रावण ने बहन जी को कहा कि बहुजन समाज की सौदागर हैं बहन मायावती। अब आप समझ सकते हैं जिस तरीके से बसपा की विरोधी पार्टियां तमाम आरोप लगाती हैं, इसकी बी टीम उसकी बी टीम, यही आरोप चंद्रशेखर आजाद रावण लगा रहे थे लगातार। दोस्तों एक चीज यहां पर आप गौर करिए, ये बयान 2019 से 2022 तक हैं, लेकिन 23 में आते आते रावण के सुर बिल्कुल बदल गए, बिल्कुल बदल गए। उन्होंने मायावती जी को अपना राजनीतिक गुरु बताया, उन्होंने उनको अपनी मां बताया, उन्होंने कहा वो द्रोणाचार्य हैं, मैं एकलव्य हूं, यानी भूरी भूरी उनकी लगातार प्रशंसा की। तो दोस्तों अतीत में जो बयान दिया था चंद्रशेखर आजाद रावण ने, अब 2023 से लगातार रिश्तों को सुधारने की बात करते हैं। और रही बात akash anand जी की, akash anand जी ने कह दिया ऐसे छोटे मोटे लोगों के लिए हमारे पास समय नहीं है। ये बयान akash anand जी को नहीं देना चाहिए था, उनको ऐसा बयान देने से जाहिर तौर पर बचना चाहिए था। भले ही akash anand चंद्रशेखर आजाद को पहचानने से इनकार कर रहे हों, यह उनका राजनीतिक बयान है। इन्हीं akash anand को चंद्रशेखर आजाद अपना बड़ा भाई बताते थे, कहते हैं वो तो मेरे बड़े भाई हैं, और बहन जी को अपना राजनीतिक गुरु यहां तक कि मां बताते थे। लेकिन ऐसा क्या हुआ? क्या वो अतीत के जिन पन्नों को मैं खोल रहा हूं, क्या यही अतीत वर्तमान पर हावी है? क्योंकि ये पन्ने जो मैं खोल रहा हूं दोस्तों, मैंने पड़ताल करने की कोशिश की कि आखिर अतीत में क्या कुछ हुआ।
जो वर्तमान को प्रभावित कर रहा है। चंद्रशेखर आजाद रावण ने 2015 में 21 जुलाई 2015 में भीम आर्मी बनाई। ये एक सामाजिक संगठन था। इससे युवाओं को जोड़ा गया, नए नए युवाओं को जोड़ा गया, उन्हें नीला गमछा दिया गया, उनकी मूछें तनी हुई थीं। और इसके बाद 15 मार्च 2020 को उन्होंने राजनीतिक पार्टी बनाई। पार्टी का नाम रखा आजाद समाज पार्टी, कांशीराम भी जोड़ दिया। यह भी बहन जी को बुरा लगा, बहुजन समाज पार्टी के तमाम नेताओं को बुरा यह लगा कि बीएसपी तो कांशीराम जी की पार्टी है और कांशीराम जी ने, बहन कुमारी मायावती जी ने इस पार्टी को सींचा था, शुरू से ही सींचा था। कांशीराम जी ने अपनी राजनीतिक विरासत खुद से ही बहन जी को सौंपी थी। तो ये जो गलतियां हैं, आपने राजनीतिक पार्टी बनाई, कांशीराम का नाम भी लिया, इतने सारे बयान दिए, ये कहीं ना कहीं दोस्तों वर्तमान में ये सारे बयान, सारी जो गतिविधियां हैं, सारे जो कृत्य हैं, वो अभी भी हावी हैं, प्रभावित कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैं फिर कहूंगा, मैं फिर कहूंगा, एक बार फिर से हमें कांशीराम जी को याद करने की जरूरत है। चलिए ठीक है, माना कि अतीत में कुछ गलतियां हुई, तो क्या हम उन गलतियों को सुधार नहीं सकते? क्या उन गलतियों को एक बोझ की तरह लेकर चलते रहेंगे? और क्या इस तरह से बहुजन समाज का कल्याण होगा? जब आप ही आपस में बटे हैं तो फिर आप ये कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि दूसरा आपके साथ रहेगा? पहले जरूरी है अपने घर को संभालिए। जो ख्वाब कांशीराम साहब ने देखा था कि बहुजन कॉन्सेप्ट जो लाए थे, एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटीज, उसे इकट्ठा करने की जरूरत है, उसे एकजुट रहने की जरूरत है और जो बयान दिए गए हैं उन्हें भूलने की जरूरत है, उस पर मिट्टी डालकर आगे बढ़ने की जरूरत है दोस्तों, क्योंकि लड़ाई बहुत बड़ी है, लड़ाई बहुत लंबी है। अभी तक अभी तक दलित प्रधानमंत्री देश को नहीं मिल पाया है। ये बात दलित समाज, मुस्लिम समाज नहीं सोच पा रहा है और दलित मुसलमान समीकरण के बिना ये संभव नहीं होगा। और तीसरा मोर्चा भी बन रहा है, बहुत सारी पार्टियां भी इसमें शामिल हो रही हैं। और जिस तरीके से 2023 में चंद्रशेखर आजाद रावण के तेवर में नरमी आई है, बहन जी को लेकर खास तौर से जो इज्जत बढ़ी है, उसको देखना चाहिए मुझे लगता है। और अतीत के पन्नों में अगर आप जाएंगे तो ऐसे तो बहुत सारे नेताओं ने बयान दिया, कई कांग्रेसी आज बीजेपी में शामिल है, मोदी को क्या-क्या कुछ नहीं कहा, लेकिन आज मोदी के बगल में ठहाके लगाते हैं बैठकर, सब भूल जाते हैं। तो जरूरी है दोस्तों, जरूरी है कि रिश्तों को मजबूत किया जाए, कुछ गलतियां हुई उन्हें माफ किया जाए और आगे बढ़ा जाए। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, इस वीडियो पे मैं चाहता हूं अपनी राय आप जरूर दीजिएगा। और जो अतीत के पन्ने मैंने आज खोले आपके सामने, वो कैसा लगा? क्या बहन कुमारी मायावती जी चंद्रशेखर आजाद रावण को माफ कर देंगी? आपको क्या लगता है, क्या वो तीसरे मोर्चे में उन्हें आमंत्रित करेंगी? क्या चंद्रशेखर आजाद रावण जो लगातार मुलाकात बात करने की बात कर रहे हैं, क्या बहन जी का दिल कभी पसीजेगा चंद्रशेखर के लिए? अपनी राय आप दीजिएगा जरूर। कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, हमें आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार रहेगा। वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे बहुजन समाज जागरूक हो। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।